नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। भारत का डिफेंस रिसर्च बजट देश को ग्लोबल लीडर बनाने के लिए काफी नहीं है। इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक भारत की संसदीय कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में ये बात कही। इसमें कहा गया कि वैश्विक स्तर पर लीडर बनने के लिए आने वाले सालों में देश को रक्षा क्षेत्र में रिसर्च पर बजट दोगुना करने की जरूरत है। रिपोर्ट में कहा गया है कि रिसर्च के क्षेत्र में हमें बजट पाँच दशमलव तीन आठ प्रतिशत से बढ़कर आठ से दस प्रतिशत के बीच ले जाना होगा। फिलहाल डिफेंस रिसर्च का जितना बजट है, यह सिर्फ देश को आत्मनिर्भर बनाने या उसकी रक्षा करने के लिए ही काफी है। इससे देश ग्लोबल लीडर नहीं बन सकता। Centre for air power studies के retired director general air marshal Anil Chopra ने कहा, चीन डिफेंस के क्षेत्र में रिसर्च पर अरबों डॉलर खर्च कर रहा है, ऐसे में पीछे रहने का रिस्क नहीं ले सकते। डिफेंस प्रोडक्शन में ग्लोबल प्लेयर बनने के लिए हमें प्रतिस्पर्धा की भावना से काम करना होगा। हथियारों का लाइसेंस के साथ प्रोडक्शन करना काफी नहीं है। इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।